पैरों में सूजन एक आम समस्या है जो कि गलत जीवन शैली, पोषण की कमी, शारीरिक गतिविधियां न करने या मोटापा की वजह से उत्पन्न होती है। देर तक खड़े रहने या बढ़ती उम्र, प्रेगनेंसी, प्रीमेंस्ट्रुअल सिंड्रोम और पैरों में ठीक तरह से रक्त प्रवाह न होने पर भी पैरों में सूजन आ सकती है। इस वीडियो में मैं आपको पैरों में सूजन दूर करने के घरेलू उपचार के बारे में बताने जा रहा हूँ। ये सूजन को कम कर आपको दर्द से राहत जरूर दिलाएंगे, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और हमारे साथ बने रहें। पैरों की सूजन को कम करने के लिए आप सेंधा नमक का यूज कर सकते हैं। सेंधा नमक में हाइड्रेटिक मैग्नीशियम सल्फेट के क्रिस्टल होते हैं जो मांसपेशियों में दर्द को ठीक कर तुरंत आराम दिलाते हैं। आधा कप सेंधा नमक को गर्म पानी से भरें या टब या बाल्टी में डालें। अब 10 से 15 मिनट के लिए अपने पैरों को इस पानी में डुबोकर रखें। आप इस उपाय को रात को सोने से पहले भी कर सकते हैं। पैरों की सूजन को कम करने के लिए आप बेकिंग सोडा का भी प्रयोग कर सकते हैं। इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं। चावल के पानी के साथ मिलाकर ये पैरों में जमा अतिरिक्त पानी को सोख लेता है और इससे पैरों में ब्लड सर्कुलेशन भी ठीक होता है। दो चम्मच चावल को पानी में उबालें। अब इस पानी में दो चम्मच बेकिंग सोडा डालकर पेस्ट बना लें और 15 मिनट के लिए पैरों पर लगाएं। कुछ ही दिनों में पैरों की सूजन ठीक हो जाएगी। पैरों की सूजन को कम करने के लिए आप एसेंशियल ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये पैरों के दर्द और सूजन को कम करने में बहुत ही असरकारी है। एसेंशियल ऑयल को पानी में डालकर मिक्स कर लें। आप इसमें आधा कप सेंधा नमक भी डाल सकते हैं। अब इस पानी में 15 मिनट के लिए पैरों को भिगोएं। आपको eucalyptus, peppermint, lemon essential oil की तीन से चार बूंदें और आधा बाल्टी गर्म पानी में लेना है। पैरों की सूजन को कम करने के लिए आप नींबू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नींबू में सूजन रोधी गुण होते हैं और दालचीनी एवं जैतून का तेल भी सूजन को कम करने की शक्ति रखते हैं। आधा चम्मच दालचीनी पाउडर, एक चम्मच नींबू का रस, एक चम्मच जैतून का तेल और एक चम्मच दूध को मिलाकर पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को पैरों पर लगाकर कुछ ही घंटों के लिए छोड़ दें। आप इसे रात भर भी लगा रहने दे सकते हैं। पैरों की सूजन को कम करने के लिए आप जौ का पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जौ का पानी पीने से पेशाब ज़्यादा आता है, जिससे शरीर से सारे विषाक्त पदार्थ बाहर निकल जाते हैं। इससे पैरों की सूजन भी कम होती है। एक से दो कप पानी लें और उसमें मुट्ठी भर जौ के दाने डालकर पानी के भूरा होने तक उबालें। इस पानी को ठंडा होने पर छानकर पी लें। आप दिन में एक या दो गिलास जौ का पानी पी सकते हैं। पैरों की सूजन को कम करने के लिए आप धनिया के बीज का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
धनिया मूत्रवर्धक होता है जो सूजे हुए पैरों में जमा अतिरिक्त फ्लूइड को शरीर से बाहर निकाल देता है। आप एक कप पानी में तीन चम्मच धनिया के बीजों को तब तक उबालें जब तक कि पानी आधा ना हो जाए। इसके बाद पानी को ठंडा कर छान कर पी लें। दिन में दो बार इस पानी को पीने से फायदा होगा। पैरों की सूजन को कम करने के लिए आप बर्फ की सिकाई भी कर सकते हैं। आइस पैक लें या एक साफ कपड़े में चार से पाँच बर्फ के टुकड़े डालकर प्रभावित हिस्से की 10 मिनट के लिए सिकाई करें। बर्फ से रक्त प्रवाह बेहतर होता है, जिससे सूजन और दर्द में कमी आती है। अगर आप भी पैरों में सूजन को दूर करने के लिए किसी तरह की दवाई का सेवन नहीं करना चाहते हैं तो घरेलू नुस्खों की मदद से इस समस्या से निजात पा सकते हैं। तो ये थी कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ जो मैंने इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाई है। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें।